आइये सुनते हैं शिवानी जी की कहानी, दादी। दादी के आने के साथ ही उनका जाना भी सदा जुड़ा रहता था और इसी अशुभ आशंका से नन्ही रंजना का चित्त एक बार फिर कांप उठा था। मम्मी और दादी के असंतोषजनक संबंध को वो छोटी होने पर भी खूब समझती थी। दादी के आते ही मम्मी का मूड बिगड़ जाता था। फिर आज तक दादी बहुत दिनों तक रही ही कब थी भला। जब भी दादी आती, मम्मी डैडी बड़ी रात तक अंग्रेजी में लड़ते रहते और फिर स्कूल से लौटकर दोनों भाई बहन देखते दादी कहीं भी नहीं है। क्यों मम्मी, दादी चली गई क्या? दोनों तुनककर एक ही प्रश्न पूछते। हाँ चली गई। मम्मी ऐसे स्वरों में उत्तर देती कि दोनों सहम कर चुप रह जाते। इसी से आज रंजना विशेष रूप से दादी से लिपटकर अभयदान की याचना करने लगी। प्रॉमिस दादी, तुम इस बार भागोगी नहीं? दादी की कोटरग्रस्त आंखें स्नेह आश्रुओं से छलक उठी। ठीक ही तो कहते हैं गुणीजन, हंसियां अपनी ही ओर काटता है। हजार हों है तो दोनों उसी के रक्त मज्जा मांस के टुकड़े। हाय मेरी लाडो, तुम्हें छोड़कर कहाँ जाऊंगी भला। आश्वस्त होकर हाथ का बस्ता हिलाते दोनों सीढ़ियां उतर गए। स्टेशन जाने से पहले बड़ी बहू जो डंग दे गई, उसकी पीड़ा की साल पौत्री के स्नेह ने सींच कर रख दी। बड़ी बहू के परिवार को लेकर वो पिछले शनिवार को छोटी के पास पहुंची थी। करती भी क्या, जोधपुर में मरे पाकिस्तानी बम बोले से बरसने लगे थे। पुत्र ने ही जिद कर कर दोनों सास बहू और तीन बच्चों को छोटे भाई के परिवार के साथ रहने भेज दिया था। छोटी बहू के साथ रहना जानबूझकर ही मक्खी निगलना है, ये सास भी जानती थी और बड़ी बहू भी। बहू की चिंता का समाधान उसने स्वयं ही कर लिया था। दूसरे तीसरे ही दिन वो मायके चली जाएगी। बड़े पुत्र की नौकरी साधारण थी, बहू साधारण थी और बच्चे भी साधारण। इसी से जिठानी का आक्रोश देवरानी पर ही उतरता। एक तो ये रक्त संबंधी कुछ ऐसा कठिन है, चाहे दो सगी बहनें ही जिठानी देवरानी क्यों न बने, उनकी मैत्री का क्रम जीवन भर हिंदी चीनी भाई भाई का निरर्थक नारा लगाता दम तोड़ ही देता है। फिर बड़ी बहू का पक्ष सबल भी था, सास को वही रखती थी। छोटी की गृहस्थी बैरा बटलर की थी। पति फौजी उच्च पदस्थ अफसर था। बच्चे अंडा खाकर स्कूल जाते थे। उनके जन्मदिनों को तिल दुग्ध की धार देकर नहीं, केक पर मोमबत्तियां जलाकर मनाया जाता था। अम्मा जी के चौके में सर्वदा 144 धारा लागू रहती थी। कोयले की लक्ष्मण रेखा खींचकर सास अपनी सीमा स्वयं निर्धारित कर लेती थी, पर निर्लज्ज बर्बर शत्रु की भांति छोटी बार बार उस सीमा का उल्लंघन जानबूझकर ही करती खीस निपोर देती। हाय अम्मा जी, अब क्या होगा, चौका तो मुझसे छू गया। होता क्या, दूध दही में गुथे आटे के नरम नरम पराठे से ममता तोड़ बेचारी सास के लिए आधे दर्जन केले या पाँव भर सेब मंगा दिए जाते। बड़ी बहू के चौके में ऐसी सीमा उल्लंघन की घटनाएं बहुत कम होती थीं। इसी से सास वहीं चली गई थी। पर देश की आकस्मिक स्थिति ने उन्हें फिर छोटी के द्वार पर ला पटका। इस बार स्थिति कुछ और डावाडोल थी। एक तो गृहस्वामी खास मोर्चे पर था, दूसरे गृह का भृत्य भी फौज में भर्ती होने चला गया था। संध्या के साथ ही अंधकार का तंबू तन जाता, उस पर कलेजा दहलाने वाला भोंपू डकराने लगता। कमरे के एक कोने पर शरणार्थी रूप में आए अपने ठाकुर जी के भरे पूरे परिवार को रख अम्मा जी छोटे बहू से गंगा जल सहेजने के लिए बोतल मांग कर लौटी ही थी कि बड़ी बहू ने अग्निबान ताक कर मार दिया था। खूब चढ़ाने वाले ठेकेदार पिता की पुत्री थी, इसी से चौड़े मुख की विस्की की सुंदरी बोतल को पहचान गई। क्या धरेंगी इसमें अम्मा जी? भेड़ी पुत्र वधू ने अपने पौने दो आंखों के कोण को सास के चेहरे पर टिका दिया था। गंगाजल, अम्मा जी ने सरल उत्तर दिया था। ठीक ही तो है, देवर जी की ही गंगा जल की शीशी दी है छोटी ने। खू खू कर वो पास खड़ी छोटी की ओर देख मुंह में आंचल ठूसती बिस्तर बांधने लगी थी। चाहती तो छोटी वहीं पर जिठानी के गंगाजल सेवी पितामह को विधिवत का विधिवत पिंडदान कर सकती थी, पर आज जा रही थी डेढ़ अखी। मरे साहब को क्यों कोचे, अकेले अम्मा जी रह जाएंगी। उनके आने से इधर सुविधा ही हो गई थी, क्लब जाना होता नहीं था। संध्या को सास सब्जियां बना देती थी। दोनों बच्चे भी कभी कभी दादी के साथ ही खा लेते। उसको रात का खाना वैसे ही कहाँ पचता था। किसी दिन मन करता तो गैस के चूल्हे पर चार फुलके सेक लेती, पर इधर पति का जन्मदिन था। प्रतिवर्ष दोनों इस जन्मदिन को महोत्सव के रूप में मनाते चले आए थे। फौजी क्लब में ठाटदार डिनर देते थे lieutenant colonel Sharma. Cheese, macaroni, मुर्ग, नान और टर्की जैसे अलभ्य खाद्य सामग्रियों से मेज भर देती थी छोटी। आज वही पति मोर्चे पर बर्बर शत्रु का सामना कर रहा है। न भूख, न प्यास, न रात की नींद, न सपने। डार्लिंग, शत्रु को खदेड़ने के संकल्प में तुम्हारा सुंदर चेहरा भी भूलता जा रहा हूँ, उसने मोर्चे से लिखा था। पर नहीं, जन्मदिन अवश्य मनाएगी। संध्या को उसने अपने फौजी बिरादरी की कुछ सखियों को बुलाया था। मिसेस दामले, कर्नल दामले की पत्नी, ब्रिगेडियर नंदा की तीसरे पक्ष की अल्हड़ नवविवाहिता, लेफ्टिनेंट कर्नल कपूर की दम्भी अर्धांगिनी, सबको फोन कर चुकी थी। साधारण खाना होगा भाई, इस मनहूसी में क्या आडंबर शोभा देगा। उसने हंस हंस कर सबको थोड़ा बहुत आगाह भी कर दिया था। एक तो नौकर नहीं था, उस पर बत्ती का अंकुश। अम्मा जी गजब का रायता और नौरतन की चटनी बनाती थीं, पर कहे किस मुंह से। उनका प्रदोष का व्रत था, उस पर मुंह जली रंजना के लिए गुड़िया बना रही थीं। जितना समय चीथड़ों की गुड़िया में बर्बाद कर रही थीं, उतनी देर में कितनी सब्जियां, रायता, चटनी बना सकती थीं। पर ऐबी रंजना के पेट में भी तो बीसियों उत्पातों के जोक कुलबुलाते रहते। एक बड़ी सी चलने फिरने वाली गुड़िया तो अभी अभी उसके पिता ने उसे वियतनाम से लाके दी थी।
सुनहले बाल हिला हिलाकर वो मम्मी भी पुकारती थी, पर यही तो वो नहीं समझती थी। रंजना को ये गुड़िया पहले खूब अच्छी लगती थी। उसने उसे चूम चूम कर इतना गीला कर दिया था कि मम्मी ने उठाकर ताक पर रख दी थी। ऐसी भी क्या गुड़िया जिससे खेल भी ना हो सके। उसकी आया की बिटिया रहीमन अपनी महाकदर या नकटी गुड़िया की नुची नाक में पीतल की बाली पहना तीन बार ब्याह करा चुकी थी। ऐसी ही नर्म आज्ञाकारिणी गुड़िया चाहती थी रंजना। पिछले तीन घंटों से उसकी दादी उसकी गुड़िया की प्रसव वेदना से छटपटा रही थी। सफ़ेद लट्ठे के कलेवर में कठपुतली सी दो विस्फारित कर्णचुंबी नयनों की सृष्टि हो चुकी थी। नाक को सफ़ेद डोरे की घनी परतों से पुष्ट कर दिया गया था। होठों के लिए मम्मी से लाल डोरा मांगने गई तो वो सब्जी छौंकने में हाथ जला चुकी थी। पुत्री की मांग सुनकर बौखला गई। मर जा छोकरी, जाने कहाँ से आ जाती है, हाथ जला दिया। रंजना सहम कर लौट गई। मम्मी का हाथ उसके जाने से पहले ही जल चुका था और वो उसे फूक रही थी, पर क्या कहती। चटपट उसने अपने नए बैंजनी फ्रॉक की तुरपन का रेशमी तागा निकाल दिया और भागकर दादी के पास खड़ी हो गई। लो दादी, बैजनी होठ बना दो। मम्मी तो कभी कभी बैजनी लिपस्टिक लगाती हैं, है ना रे संजय? उसका जुड़वा भाई बहन के किसी भी मत का खंडन करने का कभी दुस्साहस नहीं करता था। उसने हंडा सा सिर हिला दिया। चश्मा लगाए दादी नवजात गुड़िया के भावी विवाह का आयोजन बनाती, पौत्र पौत्री के लिए कल्पना के स्वर्गीय कक्ष का द्वार खोलती जा रही थी। चार गज किनारी गोटा, आधा गज पीला और आधा गज लाल रेशम, गुब्बारे वाले पट्टे पर चिपकाए रंग के गहनों की पट्टी बेचता होगा दस दस पैसे में। छोटी छोटी पूड़ियाँ मैं उतार दूंगी। दोनों बच्चों की आंखें दादी को निगलती जा रही थीं। दादी, पर ब्याह किससे करेंगे दादी? इस ओर तो किसी का ध्यान ही नहीं गया था। यही तो मुख्य समस्या थी। आसपास के समृद्ध गृहों के बच्चे कॉन्वेंट में पढ़ते थे। वहाँ पीतल की नथ लटकाए रांग के आभूषणों से लदी इस सर्वथा भारतीय परिवेश में पली गुड़िया के लिए वर कहाँ जुटेगा? अंत में यही स्थिर हुआ कि दादी ही गुड्डे की सृष्टि कर पड़ोस में भिजवा दें। उधर अनाड़ी गृहलक्ष्मी चौके के मोर्चे पर सड़सी और चिमटे से जूझ रही थी। आज तक जब भी इस गृह में दावतें हुई, गृहिणी सर्वथा आँच से खिंची खिंची रही। इसी से आज आँच ने भी प्रतिशोध ले लिया। बिना किसी पूर्व सूचना के ही फरफराकर गैस की लौ ने दम तोड़ दिया। टेलीफोन बिगड़ा धरा था। पत्थर की अंगीठी उसके बाप दादों ने भी कभी नहीं सुलगाई थी। कुछ भी तो नहीं बना था। इतने ही में न जाने कहाँ से स्वयं बृहस्पति देवता उसके सम्मुख हंसते खड़े हो गए। बीबी जी, नौकर रखेंगी सरकार? छोटी ऐसी चौकी की छुरी हाथ से गिर पड़ी। उससे आंखें मिलते ही उस अपरिचित व्यक्ति ने अपना प्रश्न फिर दोहराया और नम्रता से हाथ बांधे दोहरा हो गया। कैसा सुदर्शन चेहरा था, एकदम बड़े घर का कोई लाडला जैसे रूठ कर चला आया हो। खाना बनाना जानते हो? छोटी ने तटस्थ होकर अपने पहले प्रश्न का तमंचा दागा।
ग्रैंड का हेड शेफ रह चुका हूँ सरकार। साइकिल चला सकते हो? बच्चों को स्कूल पहुँचाना होगा। मोटर भी चला सकता हूँ मेम साहब, मैकेनिक भी रह चुका हूँ। वो हंसा और उसके स्वस्थ दांतों की उजली मुस्कान ने छोटी को जीत लिया। जात क्या है जी तुम्हारी और नाम? छोटी ने जानबूझकर ही ये प्रश्न पूछा, क्योंकि सास न जाने कब उसके पीछे आकर खड़ी हो गई थी। उस सुदर्शन युवक ने हंसकर अपने झोले से कागजों का एक मुड़ा पुलंदा निकालकर उसकी ओर बढ़ा दिया। विभिन्न सर्टिफिकेटों में स्पष्ट टाइप के अक्षरों में भोलानाथ त्रिवेदी के कार्यपटु होने की मुक्त कंठ से प्रशंसा की गई थी। काने कुब्ज ब्राह्मण, साथ ही ऐसा हंसमुख, अपने कुल के ब्रह्मास्त्र से भोला ने अम्मा जी को भी धराशायी कर दिया। चटपट भोला को नियुक्ति पत्र मिल गया। ऐसे हीरे के टुकड़े को हाथ से जाने दें, ऐसी मूर्खा नहीं थी छोटी। आसपास कई प्रतिवेशनियों के भृत्यहीन जीवन के दारुण संघर्ष से वो अनभिज्ञ नहीं थी। मुंह मांगी तनख्वाह पर उनमें से कोई भी भोला को रख लेगी। बीस रुपए खुराकी पर भोला ने पिछवाड़े के सागर पेशे में अपना डेरा डाल दिया। दोनों बच्चे भोला को देखते ही लट्टू हो गए थे। कैसा अंग्रेज सा गोरा था। मूछों के बाल कैसे थे, एकदम सोने के से तार। हंसी को गले में ही ऐसे घुटकर हंसता था, हंसी को गले में ही ऐसे घुटक कर हंसता था कि दोनों कंजी आंखें मुंज जाती थीं। उस पर बढ़िया गोश्त बनाता था। आठ ही दिन में भोला ने घर की गृहिणी और बच्चों को मोह लिया। एक अम्मा जी पर उसका जादू नहीं चल पाया। मरा कंजा है बहू, कैसी बिल्ले सी आंखें हैं। वो कहती तो छोटी टोक देती, आप भी कैसी बातें करती हैं अम्मा जी, आंखों से हमें क्या लेना देना, हाथों में तो गजब की फुर्ती है, हरदम हंसता रहता है। एक बिशन सिंह था मुआ, एक दो मेहमान भी आ गए तो मुंह फुलाकर कुप्पा। यहाँ आजकल घर दिन रात होटल बना रहता है। अम्मा जी ने बहू का प्रच्छन्न व्यंग्य समझ लिया। इधर लगातार उसके भांजे भतीजे उनकी कुशल मंगल पूछने चले आ रहे थे। इसी से गृह को होटल के विशेषण से विभूषित किया गया था। इतनी सीख हमारी गांठ बांध लो बहू, नौकर हो या मेहरी, अगर काम में तेज है तो मालकिन को चूना लगाने में भी तेज होंगे। नौकर तो मूर्ख ही रखना चाहिए बेटी। पर छोटी बहू के नक्कार खाने में अम्मा जी की तूती का स्वर शून्य में विलीन होकर रह गया। संजय तो भोला का अनन्य भक्त था। He is a terrific shot mummy. हवा में नया पैसा उछालकर मेरी एयरगन से छेद देता है। गजब का निशाना है। संजय की आंखें प्रशंसा से चमकने लगती। रेडियो से खबरें आती तो भोला खरगोश सा चौकन्ना हो जाता। हमारी फौज पाकिस्तानियों को पटापट पटक रही है। लाहौर का हवाई अड्डा भी हमने ले लिया है। नन्हा संजय जोश में आकर हवा में मुट्ठियां चलाने लगता। भोला की चिंतातुर मुद्रा देखकर छोटी का हृदय गर्व से भर उठता। कैसा जागरूक नागरिक है, हर बुलेटिन को सुनने तवा की रोटी छोड़कर भागा आता है।
रात को नित्य भोला घूमने निकल जाता था। इसी बात को लेकर अम्मा जी ने छोटी को एक दिन झाड़ दिया, क्यों री बहू, ये निगोड़ा रात को जाता कहाँ है? जब तू तनख्वाह पूरी देती है तो कुछ कहा कर, गृहस्थ का घर है, न जाने कब कौन सी ज़रूरत आ पड़े। पर छोटी ने कुछ नहीं कहा। असल में वो दूध की जली थी, इसी से मट्ठा भी फूक फूक कर पीती थी। पिछले नौकर बिशन सिंह से एक बार रात को सिनेमा ना जाने को कहने पर उसने त्यागपत्र दे दिया था, कहीं भोला भी ना चल दे। मेरा काम तो कर जाता है अम्मा जी, चाहे जहाँ जाए मेरा क्या। कहने को तो वो कह गई, पर मन ही मन उसे चिंता का घुन लग गया था। एक दो दिन से भोला उसके लिए उलझे ऊन के गोले की भांति नित्य अधिक से अधिक उलझता जा रहा था। रात का खाना निपटाकर वो हड़बड़ी में एक झोला ले निकल गया था। आधी रात को वो गुसल खाने जा रही थी तो देखा चोर की भांति भोला दबे पैरों अपने सागर पेशे की ओर जा रहा था। साथ में बड़ी बड़ी मूछों वाला फिल्मी खलनायक सा एक महाकुत्सित व्यक्ति भी था। अब क्या करे? क्या अम्मा जी को बता दे? और कहीं पूछने पर भोला का कोई निरीह आत्मीय निकला तो अच्छा भला नौकर भी हाथ से चला जाएगा। दूसरे दिन हंसता मुस्कुराता भोला चाय लेकर आया तो वो कुछ नहीं पूछ सकी। कल एक दोस्त के साथ पिक्चर देखने चला गया था मेम साहब, इसी से उठने में देर हो गई। उसने अपने दंत मंजन के विज्ञापन की सी उजली मुस्कान का दर्पण चमकाया। ऐसी नम्रता की बाढ़ में भला किसका क्रोध न बह जाता। ठीक है भोला, तुम चटपट अम्मा जी को कलई के ग्लास में चाय दे आओ, आज उनकी एकादशी है। अभी लीजिए सरकार। भोला हवा के खुशनुमा झोंके की भांति आकर चला गया। पहले अम्मा जी किसी भी तरह उस नए नौकर के हाथ की चाय पीने को राजी नहीं हुई थी, पर बहू ने बार बार उसके कान्यकुब्ज ब्राह्मण होने की पुष्टि की तो उन्हें मानना ही पड़ा। पर उसी एकादशी को उस नवीन ब्राह्मण का ब्रह्म तेज स्वयं ही फीका पड़ गया। शेर की खाल के नीचे गीदड़ का सिर बुरी तरह झांकने लगा। मम्मी मम्मी, भोला नमाज पढ़ता है, नमाज। दोनों बच्चे गिरते पड़ते उससे लिपट गए। क्या? छोटी जैसे आकाश से गिर पड़ी। हाँ मम्मी सच, आज हम दोनों ने सोचा छुपकर देखेंगे कि रोज़ कमरा बंद करके क्या करता है। हमने देखा नमाज पढ़ रहा है। मम्मी जल्दी चलिए, पूरे कमरे में नक्शे फैले हैं, एक मूछों वाला आदमी भी है। बच्चे उसे खींच ले गए। खिड़की की दराज से उसने झांका। दोनों नमाज पढ़ चुके थे और ज़मीन पर फैले एक नक्शे को बड़े गौर से देख फुसफुसा रहे थे। छोटी ने पलक झपकाते ही स्थिति भांप ली। चट से साकल चढ़ाकर जोर से चीखी, चोर चोर, पकड़ लो इन्हें, भागने ना पाए। देखते ही देखते अड़ोस पड़ोस की भीड़ जुट गई। कोई कहता कर्नल साहब के बंगले में दो बुरके वालियां पकड़ी गई हैं, कोई कहता बीस हैं बीस। द्वार खुलते ही भीड़ उन दोनों के वायरलेस और नक्शे देखकर बौखला गई। कई सम्मिलित लात घूसों से कान्यकुब्ज ब्राह्मण और उसके मुछंदर साथी से असली जात उगलवा कर धर दी। हमीद और लतीफ़ थे दोनों। पिछले कई दिनों से पुलों के नक्शे उतार रहे थे, छतरियों से उतरे थे। मेरे यारो, अब उतार लो ससुरों के नक्शे और लटका दो उल्टा इन्हीं छतरियों पर।
एक मोटे से सरदार ने अपने रसिक प्रस्ताव के साथ ही लाठी घुमाई और बड़े तनाव में आगे बढ़ाया। भीड़ सहमकर पीछे हट गई। लस्सी की दुकान वाले सरदार को सब जानते थे। कुछ ही दिन पहले उनका इकलौता जवान बेटा अमृतसर की निर्मम बमबारी में मारा गया था। घर बैठे ही वाहेगुरु ने प्रसाद भेज दिया। आज इन्हीं की कलेजी से रोटियां खाऊंगा। वो विभत्स हंसी हंसा और हवा में लाठी घुमाने लगा। ना बेटा ना, न जाने कहाँ से भीड़ चीर कर बूढ़ी दादी ने सरदार की क्रोध से थरथराती बाहों को थाम लिया। इन्हें मारकर क्या तेरा बेटा लौट आएगा? ना लौटे, मेरा कलेजा तो ठंडा होगा। सरदार की आंखें आग उगल रही थीं। छोड़ दे मुझे अम्मा, आज इन सालों का भेजा तोड़कर रहूंगा। पर दादी हमीद और लतीफ़ के बीच अडिग भव्य देवी की मूर्ति सी होकर रह गई। कहीं से खबर पाकर पुलिस की गाड़ी भी आ गई थी और आते ही पुलिस ने घेरा डाल दिया था। भीड़ में आलोचना का स्वर बुलंद होता जा रहा था। न जाने कहाँ से आ गई बुढ़िया, नहीं तो यार आज मज़ा आ जाता। और क्या, पटापट खोपड़ियाँ खोल कर रख देता सरकार। हम ऐसे पाकिस्तान से उतरते, हम ऐसे पाकिस्तान में उतरते, पकड़े जाते तो क्या वहाँ की भीड़ हमें छोड़ देती? अजी हमारी बोटियाँ कुत्तों को खिला दी जाती, कुत्तों को। यही तो हमारी कमज़ोरी है, मरना जानते हैं पर मारना नहीं। पुलिस दोनों को पकड़ के ले गई तो धीरे धीरे भीड़ स्वयं ही छट गई। सास और बच्चों के साथ छोटी भी अपने बंगले में लौट आई। उत्तेजना से उसकी देह अभी भी कांप रही थी। इतने दिन सांप को मैंने आस्तीन में रखा अम्मा जी, कहीं डस लेता तो। उसकी सहमी आंखों में आंसू भर आए। दादी के हृदय ने उस सांप को क्षमा कर दिया था, पर संस्कारों ने अभी भी घुटने नहीं टेके थे। एक लंबी सांस खींचकर वो सोफे पर लुढ़क पड़ी। मुझे तो डस ही गया बहू, पितृपक्ष की एकादशी के दिन मुआ गिलास भर चाय पिला तार गया मेरे पुरखों को। अब आज ही रात की गाड़ी से काशी चल दूंगी। झरझर कर उनकी आंखें बरस पड़ी। नहीं दादी नहीं, मेरी गुड़िया के लिए गुड्डा कौन बनाएगा? रंजना दादी से लिपट गई, पर नन्ही पौत्री के दुलार भरे बड़ी के बंधन भी उन्हें नहीं रोक पाए। नहीं लाडो, मुझे आज ही काशी जाकर प्रायश्चित करना होगा। और रात की गाड़ी से दादी रंजना की गुड़िया को चिर स्वयंवरा छोड़ पुण्य सलिला भागीरथी में तिलपात्र और गोदान के साथ 120 डुबकियां लगाने का पावन संकल्प कर काशी चली गई। तो ये थी शिवानी जी की कहानी दादी।
आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो अनुरोध है कि शेयर, लाइक, कमेंट करिए और सब्सक्राइब करिए। Thank you.